राम और श्याम दो अच्छे पडोसी थे। राम बेहत गरीब किसान था जबकि श्याम अमीर पैसे वाला बड़े मकान का मालिक था। राम भले ही गरीब था लेकिन वह अपने को हमेशा खुस और आराम महसूस करता था। वह कभी भी रात में सोतेश में कभी घर की खिड़किया या दर्वाजे बंद करके नहीं सोता था। उसे किसी भी परकार की चिंता नहीं थी। वह पूरी रात आराम से गहरी नेंद में सोता था। और इस परकार उसका जीवन शांती पूरुन कट रहा था। जबकि उसके ठीक उल्ट श्याम इतने धनवान होने के बावजुद हमेशा तनाव में रहता था। वह पूरी रात खिड़कियों और दर्वाजों को बंद करके भी सो नहीं पाता था। वह हमेशा इसी चिन्ता में रहता था कि कहीं चोर उसके तिजोरी को तोड़कर धन ना चुरा ले जाई। जिसके कार्ण उसे दिन रात बस धन की फिकर लगी रहती थी। एक दिन की बात है शाम राम से बोला तुम हमेशा गरीबी में ही रहते हो मुझसे कुछ धन ले लो और तुम भी अपना जीवन सुक पुर्ण गुजारो। इसके बाद राम अपने पडोशी से धन पाकर बहुत खुश हुआ। उसने नय जाने कितने सपने देखने लगे और इस परकार रात भी होने को आई। फिर धन को घर में छिपा कर खिड़कियों दर्वाजों को अच्छी तरह से बंद करके बिश्तर पर सोने को चला गया। लेकिन उसे आज निद ही नहीं आ रही उसका मन बार बार मिले धन पर ही जाता था। पर बार बार अपने धन के बारे में सोचता रहा जिसके करण आज वह पहली बार पूरी रात सो ना सका। और फिर राम ने निश्चे किया कि इस धन के चलते मेरे नींद और सुक चली गई हो भला वह धन मेरे किस काम के। आज सुबह ही इसको अपने मित्र श्याम को ये धन वापिस कर दूँगा और जैसे ही सुबह हुआ वह धन को लेकर श्याम के पास आ गया। और धन लोटाते हुए बोला कि मित्र में गरीब जरूर हूँ लेकिन सुक से अमीर था। आपके दिये पैसे ने मेरे सारे सुख चैन को गायब कर दिया। ऐसे धन नय होने से ही अच्छा है। इसलिए इसे आप वापस अपने पास रख लें। और इस परकार धन लोटाने के बाद फिर से राम अपने सुक के दिनों में वापस लोट गया। दोस्तों आपको यह कहानी कैसी लगी हमें कोमेंट करके जरूर बताएं। और ऐसी ही हिंदी कहानियों के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।